नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, अखबार के माध्यम से जो भी LATEST UPDATE प्रकाशित की जाती है शिक्षा विभाग से संबंधित, आप सभी को सुबह सुबह में देने की पूरी कोशिश करता हूं। कल से शुरू होगी नवनियुक्त शिक्षकों की पदस्थापन प्रक्रिया। ये न्यूज़ जो है वो पटना से आ रही है। शिक्षक नियुक्त। साथियों, यदि आप बिहार सक्षमता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो किरण पब्लिकेशन ने आपके लिए पाठ्यक्रम पर आधारित बुक तैयार किया है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देने जा रहा हूं। एक बार जरूर संपर्क कीजिएगा, सौ प्रतिशत सफलता मिलेगी। नियुक्ति पटना जिला को लेकर के आप बहुत ज़्यादा चिंतित भी हो रहे थे। बीपीएससी की ओर से दूसरे चरण में नियुक्त किए गए पटना जिले के शिक्षकों की स्कूल आवंटन की प्रक्रिया बुधवार से शुरू की जाएगी। जिले में दूसरे चरण में नियुक्त किए गए पच्चीस सौ छियानवे शिक्षकों को रैंडमाइजेशन के जरिए स्कूल आवंटन या आवंटित किया जाएगा। जिला शिक्षा कार्यालय के अनुसार पदस्थापन की प्रक्रिया की तैयारी की जा रही है। शिक्षकों के डॉक्यूमेंट के मिलान के कारण इन शिक्षकों के पदस्थापन में देरी हुई है। कागजात की जांच पूरी हो गई है। नए शिक्षकों को पदस्थापन की जानकारी एसएमएस के माध्यम से दी जाएगी। जिला शिक्षा पदाधिकारी अमित कुमार ने बताया कि इस सप्ताह में नए शिक्षकों को पूर्व में हुए काउंसलिंग सेंटर बुला करके पदस्थापन पत्र जो है वो दिया जाएगा। पत्र मिलने के दो दिनों के अंदर में योगदान करना अनिवार्य होगा। जिस दिन से शिक्षक स्कूल में पढ़ाना शुरू करेंगे उसी दिन से उनका वेतन जो है वो शुरू होगा। इस बार ग्रामीण क्षेत्र के स्कूल में पदस्थापित किया जाएगा। ये बात तो आपको पता ही है कि ग्रामीण क्षेत्र में किया जा रहा है। नए शिक्षकों को स्कूल आवंटित सोमवार को औरंगाबाद, रोहतास और गोपालगंज में दूसरे चरण में चयनित शिक्षकों को स्कूल आवंटित कर दिए गए हैं। ये लोग मंगलवार से आवंटित स्कूलों में योगदान दे सकेंगे। अड़तीसों जिलों में से सोलह जिलों का जो है वो स्कूल आवंटन अभी तक किया गया है। तो पटना जिला को लेकर के यहाँ पर न्यूज प्रकाशित किया गया। पटना जिला के जो भी साथी हैं वो चिंतित ना हो, कल जो है आपका विद्यालय आवंटन हो सकता है, मतलब इसी सप्ताह में आपका विद्यालय आवंटन जो है वो कर दिया जाएगा।